हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel R S study point ten में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं आर एस सर। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं मानव शरीर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। इसके बारे में आपसे बात करूंगा और जो बहुत ही प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाने वाले वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं। जैसे मैं मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी प्रतिशत होती है, मानव शरीर में रक्त की मात्रा कितने लीटर तक होती है। तो आइए चलिए इन प्रश्नों के विस्तार से समझते हैं। तो देखते हैं अपन। और प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारा ये R S study point ten channel subscribe नहीं किया है तो कृपया इसे like share comment and subscribe जरूर करें, जिससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलते हैं। इसमें जो कि दिया हुआ है पहला प्रश्न है, मानव शरीर में जल की मात्रा कितने प्रतिशत होती है। जो मानव शरीर होता है उसमें जल की मात्रा कितने प्रतिशत तक होती है। ऑप्शन दिए हुए हैं बीस, चालीस, साठ और पचहत्तर। तो इसमें आपका सही आंसर होगा साठ। मानव शरीर में जो वाटर की मात्रा होती है वो साठ प्रतिशत तक होती है। अगला इसमें प्रश्न नंबर दूसरा है, मस्तिष्क में कितने प्रतिशत जल की मात्रा होती है। जो मानव मस्तिष्क होता है उसमें जल की मात्रा कितने प्रतिशत तक होती है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन दिए हुए पचहत्तर प्रतिशत, बाईस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और इसके बाद आपका पांचवा है पचपन परसेंट। तो मानव शरीर में जल की मात्रा जो ऑप्शन दिए हुए हैं, यदि आपको इस प्रश्न का उत्तर पता हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का उत्तर आप ज़रूर बताएं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। मानव शरीर में कितने लीटर रक्त पाया जाता है? बेटा क्या है यहाँ पे? रक्त। मानव शरीर में कितने लीटर रक्त पाया जाता है? मानव शरीर में रक्त कितने लीटर होता है? इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं पाँच से छः लीटर, चार से पाँच लीटर, दो से चार लीटर और लास्ट इनमें से कोई नहीं। तो आपका इसमें सही आंसर है पाँच से छः लीटर। रक्त की मात्रा मानव शरीर में कितनी होती है? पाँच से छः लीटर तक होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर फोर, हड्डियों में कितने प्रतिशत जल की मात्रा होती है? जो बोन्स होती हैं उनमें जल कितना प्रतिशत होता है? तो इसका आप देखते हैं सही आंसर इसका हुआ, इसमें ऑप्शन दिए हुए आपके बाईस प्रतिशत, चवालीस प्रतिशत, पचपन प्रतिशत और निन्यानवे प्रतिशत। इसमें आपका सही आंसर होगा कि जो बोन्स होती है उनमें रक्त की मात्रा कुल बाईस प्रतिशत तक होती है। कितनी होती है बच्चों? बाईस प्रतिशत। नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर में रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा होता है? मानव शरीर में रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा होता है? इसमें आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन है इसमें त्वचा, किडनी, हृदय, धमनियां। इसमें आपका सही आंसर यदि आपको पता है तो आप बताएं जल्दी। इसमें आपका सही आंसर है किडनी। क्या है बच्चों? किडनी, किडनी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा होता है? जो आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें से आपको बताना है कि जो आप ऑप्शन हैं उनमें से सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा होता है। सर्वग्राही का मतलब होता है कि ऐसा रक्त समूह जो सभी से ले सकता है लेकिन दे केवल ए बी को ही सकता है। तो ऐसा रक्त समूह जो सभी से ब्लड ग्रुप ले सकता है सर्वग्राही रक्त समूह या यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहलाता है। इसमें आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है A B plus, O, O positive, O plus, B plus, A सभी। तो इसमें से आपका सही आंसर होगा कि जो रक्त समूह ए बी पॉजिटिव है, पहला रक्त समूह है ए बी पॉजिटिव, जो कि यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहलाता है। इसके बाद आ सकता है इसमें आपके रक्त समूह है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह की खोज एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था कार्ल लैंडस्टीनर। कौन थे? कार्ल, कार्ल लैंडस्टीनर नामक साइंटिस्ट ने रक्त समूह की खोज की थी। पित्तरस के संघ के द्वारा स्रावित होता है। पित्तरस के संघ के द्वारा स्रावित होता है। यहाँ पे स्थापित लिखा हुआ है, इसको करना है आपको स्रावित। पित्त किसके द्वारा स्रावित होता है? आपके इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं यकृत, हृदय, फेफड़े, त्वचा। तो पित्त होता है, पित्त जो स्रावित होता है वो यकृत के द्वारा स्रावित होता है। मनुष्य का जो आंतरिक अंग यकृत है जो बाइल जूस का सीक्रेशन करता है। About body present internal organ liver secretion by bile juice. मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? इसमें ऑप्शन दिए हुए आपका हृदय है, हाथ है, पैर और नंबर चार पे ये त्वचा। नंबर चार पे है त्वचा, तो आपका सही आंसर होगा नंबर फोर त्वचा। शरीर का जो सबसे बड़ा अंग क्या होता है बच्चों? त्वचा होता है, स्किन होती है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, मानव शरीर का आंतरिक सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मानव शरीर का जो ह्यूमन होता है, ह्यूमन बॉडी, उसमें जो आंतरिक पाया जाने वाला सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? ऑप्शन है लीवर, हार्ट, लंग्स, वेंस। तो आप, आपको लीवर, वेंस, धमनियाँ शिराएँ होती हैं वो तो है ही नहीं, लंग्स भी नहीं है, हार्ट भी नहीं है, तो बचा क्या? लीवर। तो मानव शरीर का सबसे आंतरिक सबसे बड़ा अंग होता है बच्चों लीवर। क्या होता है बच्चों? लीवर होता है, और यही भारी अंग भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन पढ़ेंगे, लीवर का ही उसका आंसर होगा कि मानव शरीर में आंतरिक सबसे भारी अंग कौन सा है, सबसे भारी वजन। देखो आ गया। अगला प्रश्न, मनुष्य के हृदय में कुल कितने चैम्बर होते हैं? मनुष्य का हार्ट होता है, हृदय होता है, उसमें कुल कितने चैम्बर होते हैं? ऑप्शन दिए हुए हैं एक, एक, दो, तीन, चार। इसमें आपका सही आंसर क्या है बच्चों? नंबर फोर, चार। मनुष्य का जो हृदय होता है उसमें कितने चैम्बर होते हैं? फोर चैम्बर होते हैं, चार कक्ष होते हैं। नेक्स्ट, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? जो मानव शरीर है उसकी सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, माइकोप्लाज्मा, तंत्रिका कोशिका, लाल रक्त कोशिका, सफेद रक्त कोशिका। तो माइकोप्लाज्मा, तंत्रिका कोशिका, ये चार ऑप्शन दिए हुए, तो इसमें पूछ रहा कौन सी कि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका, तो आपका क्या आंसर हुआ? तंत्रिका कोशिका मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका होती है। यदि बात की जाए कि मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है, कौन सी छोटी कोशिका, तो इसका आपका आंसर क्या होगा? माइकोप्लाज्मा कोशिका। कौन सी होती है सबसे छोटी? माइकोप्लाज्मा कोशिका। यदि आपसे पूछता है कि इसमें लाल रक्त कोशिका होती है उसका पूरा नाम क्या होता है, तो इसको आरबीसी भी कहते हैं। आरबीसी का पूरा नाम होता है रेड ब्लड सेल या रेड ब्लड कार्पल्स भी कहते हैं। उसी के बाद सफ़ेद रक्त कणिकाएँ होती हैं, उसका भी पूरा नाम मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। इसको इंग्लिश में शॉर्ट में डब्ल्यूबीसी कहा जाता है। डब्ल्यूबीसी का पूरा नाम होता है वाइट ब्लड सेल्स या वाइट ब्लड कार्पल्स भी कहते हैं इन्हें।
नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं बच्चों। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितने केल्विन होता है? केल्विन की बात चल रही है कि जो मानव शरीर होता है उसका जो सामान्य तापमान होता है वो कितने केल्विन होता है। इसमें आपके ऑप्शन दिए हुए हैं 230 केल्विन, 330 केल्विन, 130 केल्विन, 200 केल्विन। इसका आपका सही आंसर होगा बी वाला सही है आपका, 310 केल्विन। मानव मूत्र का पीएच मान होता है, मानव मूत्र का पीएच मान होता है, इससे अपन ज्ञात करेंगे कि पीएच मान जानने के बाद इसका अपन देख लेंगे ये क्षारीय होता है या अम्लीय होता है, उसको भी ज्ञात कर लेंगे। देखते हैं ऑप्शन में क्या क्या ऑप्शन है इसके। Seven, six, eight, three point four. पता है आपको क्या सही है इसमें? बता सकते हैं आप, कमेंट बॉक्स में लिख दें। मानव शरीर का जो पीएच वैल्यू होती है बच्चों वो होती है सिक्स। मानव शरीर की पीएच वैल्यू है, मानव शरीर में जो रक्त होता है वो मूत्र होता है उसका पीएच मान कितना होता है बच्चों? सिक्स होता है। और पीएच मान सिक्स होने की वजह से इसका जो वो कौन सी अवस्था में हुआ? अम्लीय अवस्था में हुआ। इसकी प्रकृति कैसी होगी? अम्लीय होगी। और अम्लीय प्रकृति कैसी होती है? ऐसे पदार्थ, ऐसे रासायनिक पदार्थ जो स्वाद में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं, अम्लीय कहलाते हैं, अम्ल कहलाते हैं। इसके बाद मैं बता दूं पीएच की खोज, पीएच की खोज होती ना, पीएच इसकी खोज थी सोरेनसन नामक साइंटिस्ट ने। किसने? सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने पीएच की खोज की और उन्होंने बताया कि पीएच का पूरा नाम पोटेशियम और potassium of hydrogen of potential होता है। क्या नाम होता है पीएच का पूरा नाम? Hydrogen of hydrogen of potential. ठीक है बच्चों, देख लो। नेक्स्ट प्रश्न थंबनेल पर लिखा हुआ था वही, मानव मूत्र स्वाद में कैसा होता है? मानव का जो मूत्र होता है, यूरिन होती है वो, उसका स्वाद कैसा होता है? अम्लीय, क्षारीय, कोई स्वाद नहीं। इसमें आपका सही है, सभी सही। तो इसमें आप देख सकते हैं पीएच मान के यहाँ से आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसे रासायनिक पदार्थ जिनका पीएच मान सेवन से कम होता है वो अम्लीय कहलाते हैं। तो मानव मूत्र का पीएच मान जो पिछले क्वेश्चन मैंने कवर किया हुआ है वहाँ पे कितना था? सिक्स था पीएच मान। पीएच वैल्यू सिक्स थी। तो जैसे ही पीएच वैल्यू सिक्स है जो कि सेवन से कम है तो उसका स्वाद कैसा हुआ? अम्लीय हुआ। कैसा हुआ बच्चों? अम्लीय होगा।
नेक्स्ट, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लार होती है ना, मुंह के अंदर बनती लार, उसमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन, लाइपेज, आइसोमरेज और ट्रांसफेरेज, चार एंजाइम दिए हुए हैं। इसमें आपका सही आंसर होगा टाइलिन। क्या होता है बच्चों? टाइलिन एंजाइम किसमें पाया जाता है? लार में पाया जाता है। मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से सोलह प्रश्न सामान्य मानव शरीर से संबंधित प्रश्नों को अध्ययन किया है और आपको पढ़ाए हुए हैं, बताए हुए हैं। यदि आपको किसी प्रकार की और भी प्रश्न, इसमें कोई डाउट है, समस्या, कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिससे मैं उसके लिए भी आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँ। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो पढ़ाऊँगा, आपके लिए लेकर आऊँगा कि जो मानव शरीर से संबंधित और भी प्रश्न हैं जो ज़्यादातर अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं और जो वर्ग एक की तैयारी बच्चे कर रहे हैं, जो मेरे साथी लोग वर्ग एक वर्ग दो टीचर की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी मैंने कोशिका से आगे की वीडियो में प्रश्न लेके आऊँगा। महत्वपूर्ण प्रश्न जो कोशिका से संबंधित हैं साइंस में, और जो हर साल मतलब आपको इसमें से एक दो नंबर के प्रश्न मिलेंगे, तो इस वीडियो को मैं आपको दिखाऊंगा, आगे लेकर आऊँगा। और अभी तक आप लोगों ने ये हमारा ये Rs study point, Rs study point ten channel like share comment and subscribe नहीं किया है तो इसे जल्द से जल्द लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।